तो नमस्कार दोस्तों, blender में आपका स्वागत है। इससे आगे के दो लेसन में हमने blender क्या है, कहाँ पे यूज़ होता है, ये मैंने आपको बहुत बताया था। दूसरे वीडियो में मैंने आपको व्यू पोर्ट नेविगेशन हम कैसे कर सकते हैं, व्यू पोर्ट चेंज कैसे कर सकते हैं, top view, left view, right view, rotate कैसे कर सकते हैं, उसके बारे में बताया था। आज मैं आपको Interface Overview बताऊंगा blender 2.8 का, जो बेसिक फंडामेंटल में है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बॉटम से स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे कुछ भी अगर मेरे blender में कहीं पे भी कुछ भी मूवमेंट हो रही है या कुछ भी यहाँ पे ऑब्जेक्ट को मूव कर रहा हूँ, रोटेट कर रहा हूँ, तो आप नीचे देखिए, नीचे सब कुछ चेंज हो रहा है। जैसे मैंने मूव किया, एक्सिस ऑन स्नैप लिखा हुआ आ गया। Then यहाँ पे लिखा है चेंज फ्रेम बॉक्स, जहाँ पे भी मेरा माउस जाएगा उसके रिगार्डिंग वहाँ पे इंफॉर्मेशन आ जाएगी। टू the light, तो लेफ्ट क्लिक करेंगे तो लाइट सिलेक्ट होगा। Drag and drop and left click, middle click press करेंगे तो पेन व्यू आएगा। कॉन्टैक्ट मेनू, राइट क्लिक करना है तो कॉन्टैक्ट मेनू आ जाएगा ये वाला। तो सारी जो इन्फॉर्मेशन हो आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं। ये अलग अलग दूसरे पैनल है, ये टाइमलाइन पैनल है मेरा, ये दूसरे पैनल दिए हैं, ठीक है। यहाँ से आप पैनल चेंज कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ पे अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दूसरे पैनल आ रहे हैं। जैसे यहाँ पे इमेज एडिटर चाहिए मुझे, अभी यूवी एडिटर चाहिए। यहाँ पे एक हॉट एडिटर टाइप दिया है, जहाँ से आप कभी भी टेक्स्ट एडिटर यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। Any other thing, graph editor अगर आपको चाहिए, टेक्स्ट नोड चाहिए, then आपको वीडियो सीक्वेंस चाहिए, आपको यूवी एडिटर चाहिए, आपको इमेज एडिटर चाहिए, कुछ भी अगर आपको चेंज करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। और ये अलग अलग यहाँ पे टैब दिए हैं, ये मैं आपको बाद में बताऊंगा। ये टाइमलाइन विंडो है हमारा। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट जो पोर्शन दिया है वो है हमारा स्प्लिट व्यू। यहाँ पे अगर आप राइट क्लिक करते हैं तो area option, split area, join area, split, दूसरा एरिया मुझे चाहिए, कहाँ पे चाहिए, वर्टिकल चाहिए, हॉरिजॉन्टल चाहिए, तो आप कहीं से भी इसको चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे मैं जैसे क्लिक करूँगा, अब यहाँ पे दो एरियाज आ गए मेरे, एक ये है, ये क्या है। इसमें मुझे यहाँ से चेंज करना है कंपोजिटर, तो कंपोजिशन का आ जाएगा।
इन दोनों को मुझे मर्ज करना है तो फिर आप राइट क्लिक कीजिए, यहाँ पे जॉइन एरिया, इसके साथ जॉइन करना है तो आप इसके साथ जॉइन कर सकते हैं। ये आप कभी भी कर सकते हैं, कहीं से भी आप स्प्लिट करना हो तो स्प्लिट कर दीजिए, जॉइन करना हो तो राइट क्लिक कर दे करके आप यहाँ से जॉइन एरिया कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे इसके साथ जॉइन हो जाएगा। उसके बाद है दोस्तों आपको सिंपल अगर स्प्लिट नहीं करना है तो blender में यहाँ पे स्पेसिफाई यहाँ पे टैब दिए हैं। अगर आपको modeling टैब पे जाना है तो modeling टैब पे चले जाइए। स्कल्पचिंग अगर आपको करना है, you editing करना है, टेक्सचर पेंट करना है, शेडिंग करना है, then आपको एनिमेशन करना है, rendering करना है, कंपोजिशन करना है, स्क्रिप्टिंग करना है, तो भी आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इसका जो शॉर्टकट है वो control page up page down है। आप कहीं कभी भी आप कंट्रोल पेज डाउन करके आप डाउन आ सकते हैं और कभी भी पेज अप कर सकते हैं। ठीक है, ये इसका हम बाद में एक एक स्टेप को हम डिफाइन करेंगे। अभी हम लेआउट टैब के बारे में ही डिस्कस करेंगे। उसके बाद तीसरा जो हमारे पास ऑप्शंस है वो है हमारा यहाँ पे मेनू बार। यहाँ पे आप क्लिक एंड ड्रैग करेंगे तो हमारा ये टूल बॉक्स आ जाएगा, जिसमें move tool, rotate tool, selection tool, scale tool, annotation tools and measurement tool दिया है, जिसका आप यूज़ करके कुछ भी अगर आपको ऑब्जेक्ट को रोटेट करना है, मूव करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। स्केलिंग करना हो सिंपल स्केलिंग कर सकते हैं, मूव करना हो तो सिंपल मूव कर सकते हैं। यहाँ से आप नेविगेट कर सकते हैं पूरे इंटरफेस को चेंज करना हो। और इसका शॉर्टकट जो है वो T है। एक बार T press करेंगे तो गायब हो जाएगा, दूसरी बार T press करेंगे तो आ जाएगा। उसी तरह यहाँ पे हिडन मेनू दिया है ट्रांसफॉर्मेशन के लिए, T press करेंगे तो टूल बार आ जाएगा, N press करेंगे तो आपका ट्रांसफॉर्मेशन पैनल जो है वो ऑन हो जाएगा। यहाँ से शॉर्टकट इसका N है। अगर आपको N याद नहीं रहता है, हॉट की याद नहीं रहती है, तो आप यहाँ से क्लिक एंड ड्रैग करके ऐसे मेनू ला सकते हैं। और कभी भी किसी भी मेनू को आप यहाँ से स्केलिंग करके छोटा बड़ा कर सकते हैं। किसी भी पैनल को यहाँ से आप क्लिक एंड ड्रैग कीजिए और पैनल को छोटा बड़ा कर सकते हैं। यहाँ से आप क्लिक एंड ड्रैग करके पैनल को आप छोटा बड़ा कर सकते हैं। एन प्रेस करेंगे तो ये ट्रांसफॉर्मेशन का पैनल पूरा आ जाएगा, जिसमें आप टूल में जाके मूव के रिगार्डिंग, व्यू के रिगार्डिंग, ये है हमारा लोकेशन, जो हमारा लोकेशन पॉइंट है उसको आप कभी भी कहीं से भी चेंज कर सकते हैं। अभी मुझे 0, 0 पे चाहिए तो हमारा जो गिज्मो का सेंटर पॉइंट है वो 0, 0 पे आ गया। मुझे अभी यहाँ से 20 सेंटीमीटर एक्स में चाहिए और 20 मीटर हो गया, सॉरी 2 मीटर चाहिए।
और यहाँ से Y में मुझे 2 मीटर चाहिए एंड Z में मुझे 2 मीटर चाहिए। अब यहाँ पे मेरा गिज्मो जो है यहाँ पे सेट हो गया। अब मैं कोई भी ऑब्जेक्ट बनाऊंगा यहाँ पे तो वो वहाँ पे ही आएगा, सिंपल। तो बहुत ही ये इम्पोर्टेंट है, इसका शॉर्टकट है, तो आप देख सकते हैं। और दूसरा जो टूल्स बॉक्स है वो आप शिफ्ट स्पेस बार दबाएंगे तो भी ये टूल बॉक्स जो है वो यहाँ पे आ जाएगा, जहाँ से आपको ऑब्जेक्ट को रोटेट करना है, शिफ्ट स्पेस स्केल करना है, शिफ्ट स्पेस ट्रांसफॉर्म करना है, सिलेक्ट शिफ्ट प्रेस, कहीं पे भी ये हॉट बॉक्स जो है वो ऐड हो जाएगा। उसका शॉर्टकट है शिफ्ट और स्पेस बार, और इसका शॉर्टकट है एन, एंड टूल का शॉर्टकट है टी। ठीक है, टी से भी आप टूल को एक्टिवेट कर सकते हैं, एन प्रेस करके आप व्यू को एक्टिवेट कर सकते हैं, और शिफ्ट और स्पेस बार दबाएंगे तो आपका हॉट टूल बॉक्स आ जाएगा। ठीक है, और उसके बाद है यहाँ पे दोस्तों जो मैंने पेज अप पेज डाउन के बारे में बताया, जिसका आप control page up page down, जिसका यूज़ करके आप अलग अलग मोड में जा सकते हैं, एडिटिंग करना हो, स्कल्पचरिंग करना हो, कंपोजिशन करना है, rendering करना है, टेक्सचरिंग में जाना है, modeling करना है। ठीक है, तो ये थोड़े बहुत शॉर्टकट है जो मैंने आपको बताया। एक बार फिर से रिपीट करेंगे, T for tools, N for transformation and shift space bar for hot box आ जाएगा। इसको गिज्मो को मुझे चेंज करना है तो आप एन प्रेस करके यहाँ व्यू में कर्सर को आप चेंज कर सकते हैं, कर्सर का लोकेशन। ठीक है, उसके बाद आप स्प्लिट कर सकते हैं, दो व्यू को मुझे मर्ज करना हो, दूसरे व्यू मुझे चाहिए तो सिंपल आप यहाँ पे राइट क्लिक प्रेस कीजिए, स्प्लिट एरिया, then split हो जाएगा। और इसको मर्ज करना है तो दूसरी बार उसी एरिया पे राइट क्लिक कीजिए और ज्वाइन the area, और ये ज्वाइन हो जाएगा।
सो यहाँ पे मैंने ये अभी मेरा जो ओरिजिन है वो यहाँ हम ऑब्जेक्ट के हिसाब से ट्रांसफॉर्मेशन करके हम ले आए। अब मुझे इसको फिर से सेंटर में ले जाना है तो कंट्रोल एस प्रेस करेंगे, शिफ्ट एस प्रेस करना है। शिफ्ट एस प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा cursor to world origin, shortcut इसका 1 है। Cursor to grid, select cursor keep offset, select to cursor and select to active, select to grid, cursor to achieve, cursor to select. अभी हमें यहाँ पे चाहिए कर्सर टू वर्ल्ड ऑर्गन, यहाँ पे आ गया सेंटर में एग्जैक्ट जहाँ से पहले था स्टार्ट में।
ठीक है, ये एक छोटा सा ऑप्शन है जिसका आप यूज़ करके और यहाँ से भी आप ला सकते हैं सेट ओरिजिन। यहाँ से भी आप origin to geometry, origin to 3D cursor, origin to center of mass, origin to center for mass और जियोमेट्री टू ओरिजिन भी यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं।
और किसी भी ऑब्जेक्ट का हम ओरिजिन सेट कर सकते हैं। उसके बाद है दोस्तों यहाँ पे नीचे टाइमलाइन दिया है जिसमें आप एनिमेशन कर सकते हैं। प्लेइंग, स्टॉपिंग, की फ्रेम को कैसे जनरेट करना है, ऑटो की फ्रेमिंग कैसे करना है और यहाँ से आपको कितने फ्रेम तक का एनिमेशन चाहिए, स्टार्ट कहाँ से होना चाहिए और एंड कहाँ तक रखना है। मिडल क्लिक माउस से आप जूम इन जूम आउट कर सकते हैं, स्क्रोलिंग से आप जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। Then उसके बाद यहाँ से आप की फ्रेम भी सेट कर सकते हैं। ये प्ले और स्टॉप के लिए है। तो की फ्रेम को मैं इन डेप्थ में आगे बताऊंगा। फिलहाल हम यहाँ पे हमारे कंट्रोल पैनल में जाएंगे। ये हमारा पूरा blender का कंट्रोल पैनल है। सबसे इम्पोर्टेंट पोर्शन जो है ये वो ये है। यहाँ पे जितने भी टैब्स दिए हैं वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। सबसे पहला जो टैब दिया है वो ट्रांसफॉर्मेशन का टैब दिया है। जो भी टूल आपका यहाँ पे सिलेक्ट होगा उसके रिगार्डिंग ऑप्शंस यहाँ पे आएंगे। वर्क प्लेस के रिगार्डिंग के सिलेक्शन के थ्रू आप क्या क्या कर सकते हैं, मूव में आप क्या क्या कर सकते हैं, स्केल में आप क्या क्या कर सकते हैं, रोटेट में, then centre में, then transformation में। जैसे सिलेक्शन किया तो सिलेक्शन में आप यहाँ पे एक्सटेंड एग्जिस्टिंग सिलेक्शन, then ये आपको पता ही है सब्ट्रैक्ट एंड इंटरसेक्ट एंड अलग अलग मोड दिए हैं। सेकंड जो ऑप्शन आपको जो कैमरे का सिंबल यहाँ पे दिख रहा है वो रेंडर पैनल है, जिसमें आप यहाँ से रेंडर इंजन सिलेक्ट कर सकते हैं। ईवी रेंडर करना है, साइकिल में आपको पूरा सीन रेंडर करना है, ठीक है। Then उसके बाद आप सैम्पलिंग, रेंडर के सैम्पलिंग कितने रखने हैं, बाकी के जितने भी ऑप्शन हैं वो बाकी के जितने भी ये सारे ऑप्शन है वो rendering के रिगार्डिंग है। रेंडर में आपको कैसे कैसे सेटिंग्स करने हैं। Then उसके बाद ये प्रिंट जैसा कुछ सिंबल यहाँ पे आ रहा है वो आउटपुट सिंबल है, जिसमें आपको आउटपुट का साइज़ क्या रखना है, एक्स और वाई का पोजीशन क्या रखना है, रेंडर रीजन करना है, कौन सी फ्रेम से आपका एनिमेशन स्टार्ट होना चाहिए, कहाँ पे ख़त्म होना चाहिए, फ्रेम रेट कितना रखना है, स्टीरियोस्कोपी वगैरह वगैरह। यहाँ से थोड़े बहुत प्रीसेट भी दिए हैं यहाँ पे।
आपको जो भी रेंडर का आउटपुट सेट करना है वो आप यहाँ से कर सकते हैं। ये रेंडर का सेटिंग है, ये रेंडर का आउटपुट है। Then उसके बाद यहाँ पे दिया है व्यू लेयर, जिसके अंदर यहाँ पे जो व्यू दिख रहा है लेयर्स, ये लेयर पैनल है यहाँ पे। उसके रिगार्डिंग अगर आपको पासिस में रेंडर करना है तो उसका सेटिंग यहाँ पे दिया है। उसके बाद यहाँ पे जो मेनू दिया है वो सीन्स मेनू है, ये वाला option scenes, fourth one scenes, जिसके अंदर आप सीन यानी कि ये हमारा सीन है उसका बैकग्राउंड कैसा रखना है, एक्टिव मोड कौन सा रखना है, कैमरा कौन सा सेलेक्ट करना है, ग्रेविटी यूनिट, ये पूरे सीन का हमें यूनिट यहाँ से चेंज करना है, इंच में करना है, फीट में करना है, ठीक है। तो आप यहाँ से कर सकते हैं सीन्स पैनल में। थोड़ी बहुत कस्टम प्रॉपर्टी भी दी है, रिजिड बॉडी कवर दिया है, ऑडियो के रिगार्डिंग अगर आपको कुछ चाहिए तो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। यानी कि पूरे सीन का सेटिंग जो है आप यहाँ से कर सकते हैं। rendering का सेटिंग आप इस दो ऑप्शन में कर सकते हैं। और सीन का व्यू के लेयर का सेटिंग आप यहाँ से कर सकते हैं, पासिस का। उसके बाद ये वर्ल्ड जिसके अंदर आपको ये बैकग्राउंड में इमेज कौन सा रखना है, ठीक है, उसके रिगार्डिंग बैकग्राउंड कौन सा रखना है, बैकग्राउंड में इमेज रखना है, वॉल्यूम आपको जनरेट करना है, व्यू पोर्ट डिस्प्ले में कलर चेंज करना है तो भी आप यहाँ से कर सकते हैं, ठीक है। ये जो है पूरा वो एनवायरनमेंट के रिगार्डिंग है, वर्ल्ड के रिगार्डिंग है पूरा। उसके बाद यहाँ पे दिया है दोस्तों ऑब्जेक्ट, यानी जो भी हम ऑब्जेक्ट सिलेक्ट करेंगे उसकी प्रॉपर्टी एक्स में वो कहाँ पे है, वाई में कहाँ पे, स्केलिंग उसका कितना है, उसका रिलेशन को कितना है, चाइल्ड पेरेंट पैरामीटर अगर आपको ऐड करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। कस्टम प्रॉपर्टी भी आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं, विजिबिलिटी आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं, यानी कि ये वाला जो ऑप्शन है वो ऑब्जेक्ट के रिगार्डिंग है। Then उसके बाद आ रहा है फिजिक्स टैब, जिसके अंदर आपको अलग अलग फोर्सेस अगर आपको ऐड करने हैं, जैसे मुझे यहाँ पे भी पार्टिकल सिस्टम ऐड करना है तो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आता है हमारा ऑब्जेक्ट कंस्ट्रेंट। कंस्ट्रेंट अगर आपको ऐड करना है तो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। इन सबको मैं आपको डेप्थ में बताऊंगा। उसके बाद ये लाइटिंग, अगर आपको लाइट अगर आपने सिलेक्ट नहीं किया है तो अभी यहाँ पे लाइट का ऑप्शंस नहीं आएगा। ये बहुत खास याद रखना, जब आप लाइट को सिलेक्ट करेंगे तभी वो एक्टिव होगा, वरना आपको नहीं दिखेगा। जैसे आपने दूसरा ऑब्जेक्ट सिलेक्ट किया तो आप लाइट यहाँ पे ढूंढते रह जाओगे कि मुझे लाइट कहाँ से ऐड करना है, लाइट का पैरामीटर नहीं आ रहा है, कहाँ से मैं करूँ। तो आपको ये याद रखना है कि जब आप लाइट को सिलेक्ट करेंगे तभी यहाँ पे उसका पैरामीटर जो है ऑप्शन जो है वो हाईलाइट होगा ऑब्जेक्ट डेटा में। यहाँ से डिफरेंट डिफरेंट टाइप की लाइट दी है, सनलाइट है, स्पॉट लाइट है, एरिया लाइट है, उसका कलर चेंज करना है, इंटेंसिटी, पावर वॉल्यूम, स्पेकुलर और रेडियस कितना रखना है, वो सब कुछ आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं किसी भी लाइट का, ठीक है। लाइट की प्रॉपर्टी आप यहाँ से चेंज करते हैं, स्पॉट लाइट करना है, एरिया लाइट देना है, पॉइंट लाइट देना है, उसका कलर कैसा रखना है। यहाँ पे व्यू नहीं दिखेगा क्योंकि रेंडर में जाएंगे तभी लाइट की इफेक्ट दिखेगी।
ठीक है, ये लाइट के रिगार्डिंग। उसी तरह कैमरे में सेम ऑप्शन है, जैसे आप कैमरा सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे तो कैमरे का ऑप्शन आ जाएगा। पर्सपेक्टिव व्यू रखना है, ऑर्थोग्राफी व्यू रखना है, पैनोरामिक व्यू रखना है। ठीक है, कितने mm का रखना है, लेंस की प्रॉपर्टी क्या रखनी है, एक्स एंड वाई में कुछ शिफ्ट करना है। जब कभी भी आप ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे तभी वो ऑप्शन आपको यहाँ पे दिखेगा। कैमरे में कितना डेप्थ ऑफ फील्ड रखना है, ठीक है, सारा कैमरे के रिगार्डिंग है। उसके बाद ये वाला जो ऑप्शन है वो टेक्सचरिंग के रिगार्डिंग है। अगर आपको किसी भी ऑब्जेक्ट का टेक्सचरिंग करना है, मटेरियल ऐड करना है, तो वो आप यहाँ से इमेज के थ्रू ऐड कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ से आप नया इमेज लेके नया टेक्सचरिंग करना हो तो भी आप कर सकते हैं। टेक्सचर लोड करना हो तो आप इन डेप्थ इन शॉर्ट में आप टेक्सचर यहाँ से ला सकते हैं। ठीक है, ये हमारा पूरा कंट्रोल पैनल है, ये हमारा सीन कलेक्शन है, ये हमारा व्यू लेयर है, ये हमारा सीन प्रॉपर्टी है। अभी हमारा करंट जो सीन है वो एक पहला ही सीन है, ये पहला सीन है। अगर आपको दूसरा सीन ऐड करना हो तो आप यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, न्यू सीन तो नया पूरा आ जाएगा। ये हमारा न्यू कलेक्शन आ गया, new scene, create new scene, new scene हो जाएगा। फिर आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं कभी भी कौन से सीन में आपको क्या चाहिए वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों मैंने पूरा जो है अपना ये पूरा मैंने आपको blender का यूआई समझा दिया है। कंट्रोल पैनल क्या है, टाइमलाइन विंडो क्या है, व्यू को कैसे नेविगेट कर सकते हैं, टूल बार कैसे ला सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों बस इंटरफेस में आज इतना ही। नेक्स्ट हम स्केलिंग एंड ट्रांसफॉर्मेशन सीखेंगे बेसिक फंडामेंटल में, तो इस चैनल से ज़रूर जुड़े रहिए और हो सके तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और कोई सजेशन हो तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मैं कमेंट में ज़रूर आपको रिस्पॉन्स दूंगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।